मैं प्रशांत एक बार फिर से आपका abhinavonlineclassringus में हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूँ। अपन पढ़ने जा रहे हैं algebra, बीजगणित जो बोलते हो, ठीक है। इसमें पहली चीज़, एक algebra एक ऐसा टॉपिक है जो हर वैकेंसी कवर करती है। अगर आप फर्स्ट ग्रेड की बात करोगे तो सिंपल से एक या दो क्वेश्चन, सॉरी एक ही आता है यहाँ फर्स्ट ग्रेड में तो, सही है। और रीट वगैरह में श्योर इसके क्वेश्चन मिलते हैं। एसएससी बैंक में, <coughs> सॉरी एसएससी <coughs> रेलवे जो एनटीपीसी लगने वाला है, कब लगेगा देखते हैं, उन सब में इस algebra पोर्शन का बहुत बड़ा हाथ है, अपन बोल सकते हैं बहुत अच्छा पोर्शन ये कवर करता है, सही है। एसएससी मेंस में जाओगे तो आपको 15 से 18 क्वेश्चन मिल, देखने को मिलते हैं, ठीक है। algebra बीजगणित, देखो छोटी छोटी चीज़ें सीखना बच्चों आप लोग। मैं यहाँ पर सिंपल जो एक आर्ट्स का स्टूडेंट है उसके हिसाब से सोच के इस वीडियो को लेके आया हूँ आप सबके लिए, ठीक है। तो देखिए आप लोग, यहाँ पर सबसे पहली बात होती है क्या है क्या नहीं है, वो तो बात की बात है कि what is algebra, बहुपद क्या होता है, समीकरण क्या होता है, वो बात की बात है। उससे पहले देखो एक वर्ड आता है चर, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं वेरिएबल। फिर एक आता है अचर, कांस्टेंट, ठीक है। क्या है देखो, चर में चरने वाला, सिंपल सी बात क्या हो गई, चर में से चरने वाला, जिसका वैल्यू चेंज होता रहता है, खुद कोई फिक्स वैल्यू नहीं होता, वो क्या हो जाएगा, चर हो जाएगा, सही है। इस चर को अपन है, अगर आप बुक्स वगैरह में देखोगे या अपन शुरू से पढ़ते आए हैं तो इनको डिनोट करते हैं, शो करते हैं एक्स वाई जेड से, सही है। कुछ भी एक्स आ सकता है, वाई आ सकता है, जेड आ सकता है, ऑल आर वेरिएबल्स, सबके सब क्या है, चर है। अचर क्या होगा, कांस्टेंट क्या होगा, जिसका वैल्यू टाइम के रेस्पेक्ट में चेंज नहीं होता, फिक्स रहता है। आई बात समझ में? वो क्या हो जाएगा मेरे पास, कांस्टेंट हो जाएगा, अचर हो जाएगा। जैसे मैं सिंपल सी चीज लिख रहा हूं, देखो यहाँ पे y is equals to x plus three, y is equals to x plus three. अब देखो एक चीज़ और बता दूं मैं यहाँ पर, जो चर है, वेरिएबल है, वो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पहला आश्रित चर, दूसरा स्वतंत्र चर। देखो छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं, जो भी स्टूडेंट फर्स्ट ग्रेड ही रीट वगैरह की जो तैयारी कर रहे हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन यहाँ से पुटअप होते हैं। कैसे होते हैं वो देखिए। आश्रित चर क्या होता है, स्वतंत्र चर क्या होता है, सही है। ये dependent, dependent variable and this is independent variable.
इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। अब देखो मैंने एक छोटा सा यहाँ पे लिखा है कुछ, क्या है ये समीकरण है, बहुपद, वो बात की बात है। Y is equals to x plus three, बचपन से सीखते आए हैं, एट्थ नाइन टेंथ से स्टार्ट हो जाती हैं चीज़ें। अगर देखो इसमें मैं x बराबर वन पुट करूं, मैं खुद के मन से x बराबर कितना रख दिया, मैंने यहाँ पे एक रख दिया, तो यहाँ पे हुआ क्या, y का वैल्यू कितना रखा, देखो अगर मैंने यहाँ पे एक पुट किया तो एक प्लस तीन, एक प्लस तीन कितना हो गया, y का वैल्यू कितना हो गया, चार हो गया। आई बात समझ में, ठीक है, समझो इस चीज़ को। अगर x बराबर मैंने वन पुट किया, एक रख दिया, इसमें ये समीकरण है बहुपद, वो बात की बात है, x बराबर वन रखा तो y का वैल्यू जो कितना आया, वन प्लस थ्री, एक प्लस तीन कितना हो गया, चार। सेम अगर मैं x बराबर यहाँ पर दो रख दूं तो देखो y का वैल्यू कितना रह जाएगा, यहाँ पे रखो दो आप लोग, तो y बराबर कितना रहे, दो प्लस तीन कितना रहा, पाँच हो गया कि नहीं हो गया। पहले y का मान कितना था, चार, अब y का मान कितना हो गया, पाँच, ठीक है। और देख लो, और रख देता हूं मैं, अगर मैं x बराबर जीरो रख दूं तो देखो y का वैल्यू कितना रहेगा, y बराबर था मेरे पास x प्लस तीन था, है कि नहीं x प्लस तीन, तो y का x जीरो रखते ही जीरो प्लस तीन, तो यहाँ पे मान कितना हो गया, तीन। तो देखो बच्चों यहाँ पे हुआ क्या, अब ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी आपको, चर क्या है, अचर क्या है, आश्रित चर क्या है, स्वतंत्र चर क्या है। मैं जो बोल रहा हूँ वो आप अच्छे से गौर से सुने। क्या है, y is equals to two plus three बराबर five, y x plus three. सबसे पहले अपन ने क्या लिया यहाँ पर, x प्लस थ्री, ठीक है। x का मान मैंने पहले कितना रखा, एक, y का मान कितना हो गया, एक प्लस तीन कितना आ गया, चार। Y बराबर दो रखते ही दो प्लस तीन पाँच, सेम x बराबर जीरो रखते ही y is equals to x plus three, zero plus three is equals to three, तीन आ गया। अब देखो x का मान आप अपने मन से रख रहे हो, मन से रख रहे हो, रख रहे हो, यहाँ पे x और y दोनों चर है। अब इन दोनों में से आश्रित चर कौन सा है और स्वतंत्र चर कौन सा है, सही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x का मान आप अपने मन से रख पा रहे हो तो ये है स्वतंत्र चर। यहाँ पे जो x है अपना, x क्या हो गया, स्वतंत्र चर हो गया, क्योंकि ये फ्री है, इसका वैल्यू अपन कुछ भी रख सकते हैं अभी मान के। Y का वैल्यू देखो x बराबर एक रखा, y का मान एक प्लस तीन कितना हो गया, चार, तो y x दो रखने पर y का वैल्यू कितना हो गया, पांच, x जीरो रखने पर y का वैल्यू कितना हो गया, तीन। रिपीट कर रहा हूं मैं वापस ये आपके लिए, जो आर्ट्स वाले बच्चे हैं वो ध्यान से सुने इन चीजों को। तो हुआ क्या, x का मान चेंज करते जा रहा हूं मैं, Y का मान चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा? अगर x का मान चेंज कर रहे हो तो y का मान भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। It means value of y depends on x। y का मान x के मान पर निर्भर कर रहा है यहाँ पे कि आप x को चेंज कर रहे हो, y का मान चेंज हो रहा है, इसका मतलब y का मान x के मान पे डिपेंड हो रहा है, निर्भर है। तो ये जो y है वो क्या है, आश्रित हो गया कि नहीं हो गया? ये किस पे आश्रित हो गया, x पे आश्रित हो गया। आई बात समझ में? ठीक है। सेकंड चीज, अब देखो ये जो तीन देख पा रहे हो आप लोग, ये देखो तीन यहां पर हर में, ये तीन का मान कभी चेंज नहीं हुआ, तीन फिक्स है। यहां भी तीन का मतलब तीन ही है, वन टू थ्री थ्री, यहां भी कितना है तीन, यहां भी कितना है तीन। तो ये जो तीन है वो क्या हो गया बच्चों, कांस्टेंट हो गया, अचर हो गया। आई बात समझ में? सिंपल सी छोटी, मैं कह रहा हूँ बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल पीक तक लेके जाएंगे आपके लिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आप समझो इस चीज़ को, चर क्या है, अचर क्या है। चर का मतलब जिसका वैल्यू फिक्स नहीं रही है, सिंपल सी लैंग्वेज में समझो आप लोग। अचर का मतलब जिसका वैल्यू फिक्स रहे, एक हमेशा कभी भी चेंज नहीं हो। चर दो प्रकार के, आश्रित चर और स्वतंत्र चर। छोटी एग्जाम्स में तो पूछ लेता है इसमें से कुछ समीकरण वगैरह देके आपको कि इसमें से आश्रित चर कौन सा है, स्वतंत्र चर कौन सा है, ठीक है। आश्रित चर क्या होगा, जिसका मान दूसरे चर पर निर्भर करेगा, वो क्या हो जाएगा अपने पास, आश्रित चर। स्वतंत्र चर क्या होगा, जिसका मान कभी फिक्स ना हो, ठीक है। आई बात समझ में? मिटाते हैं इस चीज को, आगे चलते हैं। देखो अपन ये जो फर्स्ट लेक्चर है वो 101% जो फर्स्ट ग्रेड का क्वेश्चन बनता है आपका, यहां से आता है, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है 100% आता है। अब देखो आगे, अब लेते हैं अपन जो छोटी छोटी चीजें हैं। अब यहां पर एक चीज है बहुपद, ठीक है। एक आता है अपने पास समीकरण, एक आता है इक्वेशन बोल देते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है। और ये होता है पॉलिनोमियल। क्या होता है क्या नहीं होता वो देखो, दोनों में मेजर डिफरेंस क्या होता है। बहुपद जो होता है, अब यहाँ पे कई कॉन्ट्रडिक्शन मिल जाते हैं। सिंगल वेरिएबल होता है, डबल वेरिएबल होता है, ट्रिपल वेरिएबल होता है, क्या होता है क्या नहीं होता वो देखते हैं। तो देखो पहले बहुपद, अगर मैं सिंपल सी चीज लिखूं x square plus two x plus three, इधर भी लिख दिया मैं x square plus two x plus three, ठीक है।
अगर मैं इसको जीरो के बराबर कर दूं, समझो सिंपल सी बातें हैं ये, लेकिन आर्ट्स वाले स्टूडेंट को क्या पता है सर ये है algebra, जहां एक्स आ जाता है ना उनका दिमाग हैंग हो जाता है। एक्स को याद ही मत करो ना, जो गया वो गया, ठीक है। तो x square plus two x plus three बराबर कितना आ गया, जीरो। तो यहाँ पर बराबर जीरो करते हैं तो क्या बन गया, यहाँ पे समीकरण बन गया, ठीक है। पॉलिनोमियल सिंपल विदाउट एक्स वाली जो ये है x square plus two x plus three, ये क्या है मेरे पास, बहुपद है, पॉलिनोमियल है। अब इसको सोल्व करते हो, हल करते हो, तो यहाँ पे जो x का मान होगा वो कहलाता है मूल। क्या कहलाता है बच्चों, मूल, रूट्स, ठीक है। और यहाँ पे जो सोल्व करने पे यहाँ पे देखो x का वह मान जो बहुपद को शून्य कर दे, बहुपद का, ऐसे लिख लो इसको, बहुपद का मान शून्य कर दे, सही है। तो ये जो x का जो मान है जो शून्य करेगा उसको क्या बोलेंगे अपन, शून्यक बोलेंगे, जीरो बोलेंगे, सही है। यहाँ पे क्या कहलाते हैं, ये शून्य कहलाते हैं, जीरो बुलाते हैं। वापस देखो ये चीजें, समीकरण क्या होगा, कुछ भी जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है उसके यदि इक्वल टू जीरो है, it means वो क्या है, समीकरण है। सिंपल सी बात। जो भी एक्सप्रेशन है उसके नॉट इक्वल टू जीरो है, बराबर में जीरो नहीं है, तो वो क्या है मेरे पास, पॉलिनोमियल है, बहुपद है। यदि x का वह मान जो इस बहुपद को शून्य कर देगा, जीरो कर देगा, तो यहां पर जो वैल्यू है x का वो क्या कहलाएगा मेरे पास, शून्य कहलाएगा, जीरो कहलाएगा। आ रही है बात समझ में, ठीक है। चलो नेक्स्ट और देखते हैं। देखो अपन इनमें जो मेजर डिफरेंस है वो लेते हैं अपन, आगे चलते हैं। सेकंड चीज देखो यहाँ पे बहुपद, जो algebra में सबसे ज्यादा काम आता है, बहुपद, पॉलिनोमियल, सही है। यहां पर पहली चीज हमेशा ध्यान रखना, इसमें एक चर, दो चर या दो से अधिक चर हो सकते हैं। पहली चीज ये, कई बच्चों को तो ये चीज पता भी नहीं, सही है। एक्स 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 दे देखते हैं यहाँ पर, वो चीज़ नहीं है। एक चर हो सकता है बहुपद में, दो भी हो सकते हैं या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। आई बात समझ में, ठीक है। कि यहाँ पर देखो एक्स आ सकता है, एक्स एंड वाई दोनों आ सकते हैं, ठीक है, या फिर एक्स वाई जेड तीनों आ सकते हैं। समझ गए होंगे चीज, ठीक है। दूसरी चीज यहां पर बहुपद की घात, बहुपद की घात, ये बहुत ही अच्छी चीज है। बहुपद को पहचानोगे कैसे, ठीक है, तो ये हमेशा ध्यान रखना, चर की जो घात होगी, चर की घात हमेशा एक पूर्ण संख्या होगी। चर की घात हमेशा एक पूर्ण संख्या होगी। पूर्ण संख्या क्या होती है, अब कई सोच रहे होंगे आर्ट्स वाले बच्चे, ठीक है, सबको पता रहता है, वैसे कंपटीशन लेवल पे आ जाते हो आप लोग। पूर्ण संख्या जो नंबर, जो संख्या जीरो से स्टार्ट होती है, सही है, इधर लिख देते हैं अपन अलग से, पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सही है कि नहीं, होल नंबर बोलते हैं इसको। पूर्ण संख्या क्या हो गई, जो नंबर जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री, सही है, मतलब इसमें जीरो इंक्लूड होता है। तो बहुपद की जो घात होगी, बहुपद की घात का मतलब वो क्या हो गया, वहां पे चर की घात काउंट करेंगे, और चर की घात हमेशा क्या होगी, एक पूर्ण संख्या होगी, हमेशा जीरो, बिल्कुल। बहुपद में चर, चर का मतलब क्या हो गया, एक्स वाई एंड जेड, कुछ भी हो सकता है, एक चर, दो चर, तीन चर, अपन अभी एक को लेके चलते हैं, सही है। अगर आप कंपटीशन लेवल पे बात करोगे तो यहाँ पर केवल एक सिंगल वेरिएबल वाले पॉलिनोमियल्स आते हैं, एक चर वाले बहुपद के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जीरो घात हो सकती है चर की, कई बार आ जाए, जैसे मान लो कि किसी बहुपद की घात जीरो हो सकती है, ऑफ कोर्स हो सकती है, हंड्रेड परसेंट हो सकती है, एक हो सकती है, दो, तीन, चार, पाँच, कितनी भी हो सकती है। जैसे मैं लिखूं यहाँ पर, <coughs> इसको रफ कर देते हैं अपन, ये ध्यान रखना वापस, देखो ये चीज, बहुपद में एक चर, दो चर या दो से ज्यादा चर हो सकते हैं। <coughs> देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ x square plus two x plus three, जो अभी अपन ने लिखा था, ठीक है कि नहीं, एक लिख दिया मैंने x four plus four x plus nine, ऐसे कुछ बता दिया, ठीक है, one two three, x plus three and fourth one is only three, ठीक है, सब में थ्री है, three is my favourite number. X square plus two x plus three, तो देखो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, यहाँ पर चर की घात, अधिकतम घात कितनी है, दो, तो ये जो कहलाएगा वो क्या कहलाएगा, द्विघात बहुपद। क्या कहलाएगा ये, द्विघात बहुपद। सिंपल सी चीज है, ये क्वेश्चन आता है फर्स्ट ग्रेड में, श्योर आएगा इस टाइप का क्वेश्चन, सिंपल सा आएगा, ठीक है। स्टेट लेवल की जितनी वैकेंसीज है अगर उनमें algebra का क्वेश्चन आता है तो वहां पर आपको सिंपल सिंपल चीजें पूछता है। आश्रित चर क्या है, परतंत्र चर क्या है, सही है कि नहीं, स्वतंत्र या बोल सकते हो उसको, पर आश्रित को परतंत्र भी बोलते हैं। द्विघात बहुपद निम्न में से कौन सा है, एक्सप्रेशन दे देगा आपको, ठीक है कि नहीं। यहाँ पे देखो इसकी घात कितनी है, चार, सही है, तो ये चतुर्घात का बहुपद हो गया। यहां पर चर देखो कितना है, x है कि नहीं है, x की घात कितनी है, एक, तो ये क्या हो गया, एक घात का बहुपद।
एक घात का बहुपद। अब एक घात वाले बहुपद का जो दूसरा नाम है वो क्या है? रेखिक बहुपद। क्या है? रेख। ये अच्छे से याद रख लेना, जिस भी बहुपद में चर की घात एक है, कई बार फर्स्ट ग्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है ये, जिस भी <coughs> बहुपद में चर की घात एक है उसे रेखिक बहुपद कहते हैं। इंग्लिश में इसे लीनियर पॉलिनोमियल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लीनियर पॉलिनोमियल, रेखिक बहुपद कहलाता है। आई बात समझ में? ठीक है, वापस चलो आगे। चर की जो घात होगी अधिकतम, ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है, सही है। एग्जैक्ट कोई नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ तक कर लिया अपन डिस्कस। तीन के बारे में और देखो तीन क्या है। अगर तीन की बात करेंगे अपन तो सिंपल जो थ्री लिखा हुआ है, क्या ये बहुपद है? जरूरी है क्या ये बहुपद है? तीन जो लिखा हुआ है, आप सोचिए सबके सब, तीन कोई भी नंबर दे दे आपको पाँच सात, ये क्या बहुपद है क्या? तो देखो यहाँ पर है क्या, ये जो थ्री है इसके साथ मल्टीप्लाई में आप हमेशा वन बोलते हो, तो थ्री एक्स की पावर यदि मैं जीरो कर दूं यहाँ पे, मैथमेटिक्स में किसी भी नंबर की पावर जीरो बराबर कितना आता है मेरे पास? वन आता है। कोई सी भी एक संख्या हो <coughs> जिसकी पावर जीरो, जिसकी घात जीरो हो, शून्य हो, उसका मान कितना आता है? एक। तो x की पावर जीरो कितना आएगा हमेशा? एक। तो यहाँ पे देखो आप लोग, जिस ये जो x है ये तो क्या हो गया मेरे पास? चर, और चर की घात कितनी हो गई? जीरो। तो जहां पे चर की घात जीरो हो जाएगी उस चीज को या उस बहुपद को, बिल्कुल तीन क्या है? बहुपद है। क्यों है अपन ने बता दी। इसकी घात कितनी हो जाएगी? जीरो। अभी बताया था मैंने, बहुपद की घात क्या होगी? एक ऐसी पूर्ण संख्या होगी, सही है कि नहीं? कंफर्म एक पूर्ण संख्या होगी, ऐसी क्या जीरो से लेकर आगे तक कुछ भी हो सकती है प्लस में। <clears throat> तो ये जो जीरो है ये बिल्कुल इसकी घात हो गई, तो ये जो चर है x, x की घात जीरो हो गई, ये मेरे पास हो गया अचर बहुपद। क्यों? क्योंकि ये जो तीन है, पाँच है, सात है, सही है, और भी कोई नंबर लोगे आप दस बारह पंद्रह जितना भी है, सबको क्या बोलते हो आप? कांस्टेंट बोलते हो, अचर बोलते हो। तो ये जो तीन लिखा हुआ है ये क्या आ गया मेरे पास? अचर बहुपद आ गया। आई बात समझ में? तो दो क्वेश्चन जो यहाँ से मेजर बनते हैं जो मैक्सिमम एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला, रेखिक बहुपद में चर की घात कितनी होती है? एक होती है। रेखिक बहुपद में चर की घात कितनी होती है? एक होती है। अचर बहुपद में चर की घात कितनी होती है? जीरो होती है। रिवर्स भी पूछ सकता है, क्या पूछ सकता है? ऐसा बहुपद जिसमें चर की घात एक हो कहलाता है रेखिक बहुपद, लीनियर पॉलिनोमियल। आई बात समझ में? सेकंड, ऐसा बहुपद जिसमें चर की घात जीरो हो कहलाता है अचर बहुपद या फिर कांस्टेंट पॉलिनोमियल।
कांस्टेंट पॉलिनोमियल। आ गई होगी बात समझ में, सही है। दो क्वेश्चन यहाँ से जो मेजर फर्स्ट ग्रेड वाले सुन लो, ये श्योर हैं दोनों क्वेश्चन, दोनों में से एक दो रिपीट होता रहता है। आप पिछले तीन से चार साल के पेपर उठा के देखो, इनमें से कई बार आया हुआ है। चलो आगे और चलो देखो, अब जो कंपटीशन लेवल पे आ गया एसएससी बैंक वाले, वो ध्यान दो, यहाँ पे क्वेश्चन कैसे बनते हैं, कैसे क्रिएट होता है। यहाँ पर ये पूछता है कि बहुपद कौन सा है, पूरा देते हैं। निम्न में से मैं लिख रहा हूँ, पहला x plus one by x, second one x x square plus x की power minus two plus three, third x की power four plus four x plus nine, fourth कौन सा है कौन सा नहीं है वो आपको चेक करना है, कौन सा है और नहीं है, ठीक है। X cube plus three x plus one by x, fifth simple three, या यहाँ पे कुछ भी बोल दे, जैसे मान लो मैं बोल दिया फाइव, ये लिखा हुआ है, सिक्स, यहाँ पे आप कुछ भी बोल सकते हो, एक और लो, सही है, बहुत एग्जाम्पल इतने। चलो ध्यान दो यहाँ पे, पहली चीज़ बहुपद में जो चेक करना है कि बहुपद है या नहीं है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, जो x है, जो वेरिएबल है, जो चर है, उसकी घात देखनी है। घात देखो यहाँ पे, ये जो x है इसकी घात कितनी है, एक है, अपन ने बता दी, लिख दे रहा हूँ मैं वापस, बहुपद की घात क्या होगी, एक पूर्ण संख्या होगी। क्या होगी, हमेशा एक पूर्ण संख्या होगी। और पूर्ण संख्या क्या होती है, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। आई बात। तो देखो यहाँ पर ये जो x है इसकी घात तो कितनी है, एक है, लेकिन ये वाला जो x है ये वन अपॉन एक्स से ऊपर जाएगा, तो ये देखो x plus x की पावर माइनस वन बन गया, नहीं बन गया। तो यहाँ पे जो माइनस वन है, ये जो चर है x, उसकी पावर माइनस वन, जितने भी x आएंगे उन सब की घात पूर्ण संख्या होनी चाहिए, एक होल नंबर होना चाहिए। आई बात समझ में, ठीक है। तो x plus x की पावर माइनस वन, x की पावर माइनस वन, ये जो माइनस वन है ये एक रियल नंबर हो गया, वास्तविक संख्या हो गई, पूर्णांक हो गया, कुछ भी बोल सकते हो, लेकिन ये माइनस वन पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए ये बहुपद भी नहीं है। आई होगी बात समझ में आपको, ठीक है। सेकंड देखो एक्स स्क्वायर, मैंने इसको सीधा लिख दिया है, एक्स की पावर माइनस टू है, ये ऐसे भी लिखा हुआ आ सकता है आपके पास एग्जाम में, वन अपॉन एक्स स्क्वायर लिखा हुआ आ सकता है, ठीक है। तो ये भी बिल्कुल पॉलिनोमियल नहीं है, बहुपद नहीं है। ये देखो थर्ड वन, X की घात चार, बिल्कुल ये जो चार घात है ये एक पूर्ण संख्या है। ये जो x है इसकी घात कितनी है, एक है, ये भी पूर्ण संख्या है। नौ के आप आगे x की पावर जीरो लगा सकते हो, ये भी एक पूर्ण संख्या है, है कि नहीं है? तो ये मेरे पास बहुपद है, ये पॉलिनोमियल है हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड कई बार एग्जाम में पूछता है ये क्वेश्चन, बच्चों ध्यान दो, यहाँ पर चार ऑप्शन दे देगा आपको, ऐसे पूछ सकता है निम्न में से कौन सा बहुपद है, निम्न में से कौन सा बहुपद नहीं है। आई बात समझ में? ठीक है, चलो x cube plus three x plus one upon x. अब ये जल्दबाजी जहां पे कंपटीशन का जो पेपर क्रिएट करता है, बनाता है, वो क्या करता है, इस टाइप के क्वेश्चन देता है। पहला ऑप्शन देखा x cube plus three x, अरे यार ये तो है पॉलिनोमियल, बहुपद हो जाएगा, तीन घात यहाँ पे एक घात, आगे वाला पोर्शन देखते ही नहीं है। देखो यहाँ पर जो है एक्स की पावर कितनी है, एक्स की पावर कितनी हो गई माइनस वन, तो ये भी मेरे पास बहुपद नहीं है। सिंपल फाइव है लिखा हुआ है, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट बहुपद है, पॉलिनोमियल है। कैसे, अभी बताया था, पाँच ए आ जाए, बी आ जाए, सी आ जाए, डी आ जाए, सही है कि नहीं, कुछ भी ऐसे भी लिखा हुआ सकता है आपके पास, पाँच ही आ जाए, ठीक है कि नहीं, ये मेरे पास बहुपद है, हंड्रेड परसेंट बहुपद। ऐसे आ जाए पाँच लोग दस, कई बार एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए डाल देता है पाँच लोग दस, ये बहुपद है, बिल्कुल है। यहाँ पे जो लोग है उसकी लोग दस का मान कितना हो गया एक, पाँच इंटू ये कितना हो गया ये पाँच। आई होगी बात समझ में, सही है। ये छोटी छोटी चीज़ें जो बहुपद के बारे में अपन ने बताई, अपन ने करी डिस्कस, इनको वापस रिपीट करके एक बार जरूर देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में अपन इससे अपडेट लेवल पे थोड़ा आगे के क्वेश्चंस लेवल पे आते हैं, ठीक है गाइस, थैंक यू. और जो आपका प्यार सपोर्ट मिल रहा है उसके लिए तो मैं हमेशा आपका शुक्रगुजार हूँ। धन्यवाद।